जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Unique Gyan में। अभी सिक्स सेमेस्टर के एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए हैं और बहुत से बच्चों का कमेंट आया है कि सर हम Geography से एमए करना चाहते हैं तो प्लीज़ उसका Syllabus बता दीजिए। हमने एमए के विषय में एक वीडियो पहले से ही बना रखा है कि कौन सा सब्जेक्ट हमें लेना चाहिए, कितने सेमेस्टर होंगे और कितने पेपर हमें एक एग्ज़ाम में देने होंगे, एक सब्जेक्ट के देने होंगे एक सेमेस्टर में। ये सभी बातों पर हमने पहले ही चर्चा कर ली है। तो चलिए देखते हैं MA 7th semester जो कि एमए का फ़र्स्ट सेमेस्टर होगा, उसमें Geography Paper 1st में का क्या Syllabus है। इसका कोर्स टाइटल क्या होगा, geomorphology। ये geomorphology आपको पेपर फर्स्ट में पढ़ना होगा। आपको कुल मिलाकर चार पेपर सेमेस्टर फर्स्ट में अर्थात MA 7th semester में देने होंगे। कौन-कौन से पेपर पढ़ने होंगे सबसे पहले आपको बता देते हैं। चार पेपर्स में से सबसे पहला है geomorphology, environmental geography, geography of India third paper है और फोर्थ पेपर है फंडामेंटल ऑफ रिमोट सेंसिंग। ये चार आपको थियरी पढ़ने होंगे। कौन-कौन से, geomorphology, environmental geography, geography of India और फोर्थ है fundamental of remote sensing. Practical में आपको क्या पढ़ना होगा, statistical methods, air photo interpretation and field survey, ये आपको प्रैक्टिकल करना होगा। रिसर्च प्रोडक्ट में आपको सर्वे वर्क करना होगा। तो ये कुल मिलाकर आपका ये MA 7th semester का यह Syllabus रहेगा। तो आज हम आपको बताएंगे geomorphology में आपको कितने यूनिट पढ़ने होंगे, कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने होंगे और चारों जो पेपर हैं अलग-अलग वीडियो में आपको अच्छे से Syllabus बता दिया जाएगा, क्योंकि अलग-अलग जो पेपर होंगे उनकी अलग-अलग क्लासेस चलेंगी। अगर आप क्लासेस चाहते हैं तो चैनल पर बने रहें, अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें। आपको Geography MA 7th semester के चारों पेपर अच्छे से कराए जाएंगे, पूरा Syllabus आपका कंप्लीट कराया जाएगा और नोट्स जो इसके आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे TELEGRAM चैनल पर, इसलिए TELEGRAM चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ यूट्यूब चैनल पर बने रहें। TELEGRAM चैनल पर क्या होता है कि आपको Syllabus दिया ही जाएगा, साथ ही साथ जो नोट्स है उसको प्रोवाइड कराया जाएगा। यहाँ जो क्लासेज होती हैं उसी को आपको वहाँ पर नोट्स के फॉर्म में, पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड कराया जाता है। वहाँ से आप अगर रिवीजन करना चाहें या फिर अपना हैंड रिटन नोट्स बनाना चाहें तो आप वहाँ से बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं geomorphology में हमें क्या पढ़ना है। तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट में कोई भी क्वेश्चन आपका एमए से रिलेटेड या Geography सब्जेक्ट एमए में जो है कौन से किस प्रकार के आपके जो भी क्वेश्चन हो वह आप पूछ सकते हैं। ये देखिए आपका MA 1st paper का ये geomorphology जो ये आपका Syllabus है, इसमें 25 नंबर इंटरनल और 75 नंबर एक्सटर्नल, जैसा कि आपके बीए में भी होता था। तो चलिए देखते हैं हमारे यूनिट फर्स्ट में हमें क्या पढ़ना है। यूनिट फर्स्ट हमारा है, इसमें हमें पढ़ना है meaning and scope of geomorphology.
भू आकृति विज्ञान का अर्थ और दायरा पढ़ना है। इंग्लिश और हिंदी मीडियम जो दोनों मीडियम अलग अलग मीडियम को दोनों यह syllabus समझ सकते हैं अच्छे से। जिसको इंग्लिश में जानना हो तो इंग्लिश में आपको देखिए लिखा हुआ मिलेगा, साथ ही साथ आपको हिंदी में समझाते चलेंगे। पहला आपका टॉपिक है यूनिट फर्स्ट में meaning and scope of geomorphology, भू आकृति विज्ञान का अर्थ और दायरा देखेंगे। रिसेंट ट्रेंड्स इन जियोमॉर्फोलॉजी, भू आकृति विज्ञान में नवीनतम रुझान कौन-कौन से हैं उसको देखेंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट्स इन जियोमॉर्फोलॉजी, भू आकृति विज्ञान में मूल अवधारणाएं क्या हैं इसको जानेंगे। स्ट्रक्चर, इसकी संरचना, प्रोसेस, प्रक्रिया और stage, time, Davis and Penck और चरण, समय, डेविस और पेंक, इन सभी के विषय में हमें यूनिट में पढ़ना है। इंग्लिश मीडियम वाले सुन लें, meaning and scope of geomorphology, recent trends in geomorphology, basic concepts in geomorphology, structure, process and stage, time, Davis and Penck, ये सभी टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं। और हिंदी में हम आपको बताएं भू आकृति विज्ञान जो है उसका अर्थ पढ़ना है, दायरा पढ़ना है। एक प्रकार से जो भी आपको syllabus का आपको कोर्स टाइटल मिलेगा यूनिट फर्स्ट में आपको उसके बारे में ही जो है अच्छे से जानकारी प्राप्त करनी होती है। तो पहला आपका भू आकृति विज्ञान जो है उसके विषय में आप पहले यूनिट में अच्छे से पढ़ लेंगे। फिर आपका यूनिट सेकंड जो होगा उसमें आपको पढ़ना है concept of plate tectonics. Plate tectonics की अवधारणा क्या है, mass movement of rock waste and resultant land reforms, चट्टान अपशिष्ट का वृहद संचलन और परिणामी भू आकृतियों के विषय में हमें पढ़ना है। Concept classification and analysis of slopes, ढलानों की अवधारणा, वर्गीकरण और विश्लेषण हमें पढ़ना है। कुल मिलाकर इसमें हमें क्या पढ़ना है, कॉन्सेप्ट ऑफ प्लेट टेक्टोनिक्स पढ़ना है। प्लेट टेक्टोनिक्स की क्या अवधारणा है, mass movement of rock waste and resultant land forms पढ़ने हैं। तो ये एक प्रकार से आपका यूनिट सेकंड हो गया। यूनिट थर्ड हम देखेंगे। यूनिट थर्ड में हमें क्या पढ़ना है, यूनिट थर्ड में हमें पढ़ना है स्ट्रक्चरल जियोमॉर्फोलॉजी, संरचनात्मक भू आकृति विज्ञान के विषय में, fold, fault and domal structure and land forms, वलित भ्रंश और गुंबदीय संरचनाएं एवं स्थल स्वरूप पढ़ने हैं। Denudational chronology of peninsular India, Himalayas and northern plains, प्रायद्वीपीय भारत, हिमालय एवं उत्तरी मैदानों का अनाच्छादनात्मक कालक्रम हमें पढ़ना है। ये हमारा हो गया यूनिट थर्ड। अभी तक हमने तीन यूनिट देखे और चौथा और लास्ट यूनिट आपका आपके syllabus का हो जाएगा अप्लाइड जियोमॉर्फोलॉजी, अनुप्रयुक्त भू आकृति विज्ञान, terrain classification and its applications, भू भाग वर्गीकरण और इसके अनुप्रयोग के विषय में हमें पढ़ना है। अगला टॉपिक है हमारा ऑयल एक्सप्लॉयटेशन, तेल दोहन के विषय में, इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट्स, इंजीनियरिंग परियोजनाओं के विषय में, ड्रेनेज नेटवर्क एनालिसिस, जल निकासी नेटवर्क विश्लेषण के विषय में, स्ट्रीम आर्डर्स, धाराक्रम, और उसके बाद हमें पढ़ने हैं स्ट्रीम आर्डर्स के बाद sinuosity index and drainage density, sinuosity सूचकांक और जल निकासी घनत्व के विषय में पढ़ना है। ये आपका हो गया syllabus जो कि चार यूनिट्स में है। तो आपका इस समय जो सेवन्थ सेमेस्टर एमए का है इसमें आपको चार आपके जो है पेपर पढ़ने हैं और Syllabus लंबा रहेगा, इसलिए अभी से आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। जल्द ही आपके चारों पेपर के आपको Syllabus बता दिए जाएंगे। ये आपको पेपर फर्स्ट का आज बता दिया गया है। कमेंट करके बताइएगा अगर आप किसी और सब्जेक्ट से एमए कर रहे हो तो उस सब्जेक्ट का भी आपको Syllabus बताया जाएगा। लगभग Geography और पॉलिटिकल साइंस दोनों सब्जेक्ट यहाँ पर कंप्लीट कराए जाएंगे। जो भी एमए कर रहे हो चैनल पर बने रहें, अपने दोस्तों के पास शेयर करें। TELEGRAM चैनल पर अवश्य बने रहें क्योंकि वहाँ पर नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। जो कि पुराने बच्चे होंगे वह जान नहीं रहे हैं कि क्लास कराने के बाद वहाँ पर आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाता है। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।